All creatures great and small, writer Ruskin Bond. आज इस कहानी का हम हिंदी रूपांतरण पढ़ेंगे। बहुत से लोगों के पास ऐसे पालतू जानवर होते हैं जिन्हें सामान्यतः लोग नहीं पालते, क्योंकि वे सामान्य से अधिक रोमांचित करने वाले जानवर होते हैं। इस कहानी में राइटर अपने दादा दादी के शौक और अनुभव बहुत ही रोचक तरीके से बताते हैं। कहानी इस प्रकार शुरू होती है कि दादी जैसे ही देखती है कि उनके पति एक अजगर को अपने कंधों पर लादे लेकर चले आते हैं और दादी उसे देखते ही कठोरतापूर्वक मना कर देती है। She puts her foot down. यह एक मुहावरा है जिसका अर्थ है कि कठोरता से किसी बात को मना कर देना। तो दादी भी उसी प्रकार दादा को वह सांप अजगर को अपने घर लाने के लिए मना करती है। वैसे तो दादी ज्यादातर पक्षियों और जानवरों के प्रति सहनशील थी, उन्हें रखने की इजाजत भी दी थी, लेकिन रेप्टाइल या रेंगने वाले सरीसृपों पर मनाही की रेखा खींच दी थी। दादी कहती है कि रेप्टाइल्स को देखकर उनका खून ठंडा हो जाता है, इसलिए एक सुंदर मधुर स्वभाव वाला गिरगिट उसे भी भगा दिया गया। दादाजी को भी मालूम होना चाहिए कि अजगर को रखने की परमिशन मिलेगी। वह भी 4 फीट लंबा जवान अजगर, जिसे दादाजी ने सपेरे के पास से 6 रुपए में खरीदा और भरे बाजार से अपने कंधे पर लादकर भीड़ को प्रभावित करते हुए उसे घर लाए थे। दादाजी के गले में लिपटे अजगर को देखते ही दादी तो लगभग बेहोश ही हो गई थी। रोते हुए बोली, तुम्हारा गला घुट जाएगा, जल्दी से उसे हटाओ। बकवास, दादाजी ने कहा, वह केवल एक जवान दोस्त है, उसे जल्द ही हमारी आदत हो जाएगी। क्या वाकई? दादी ने कहा, लेकिन मेरा कोई इरादा नहीं है उससे दोस्ती करने का। आप अच्छी तरह से जानते हैं कि आपकी चचेरी बहन माबेल कल हमारे साथ रहने आ रही है। वह हमें छोड़ देगी जैसे ही उसे पता चलता है कि घर में सांप है। ठीक है, मेरे ख्याल से उसे जैसे ही वह आए वैसे ही जल्द से जल्द दिखा देना चाहिए। दादाजी ने कहा, ठीक है, चलो माबेल आंटी का तमाशा देखेंगे, जो मेरी तुलना में कहीं ज्यादा तमाशाबीन है। तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे, दादी ने कहा। ठीक है, ठीक है, मैं इसे बगीचे में छोड़ दूंगा, दादाजी ने भोलेपन के साथ कहा। यह पोल्ट्री हाउस में अपना रास्ता खोज सकता है। तुम कितने परेशान हो, दादी बुदबुदाई। इस प्राणी को बाथरूम में बंद करोगे? बाजार में जाओ और ढूंढो जिस आदमी से तुमने इसे खरीदा था और उसे ले जाकर वापस करो।
मेरे सामने दादाजी उसे बाथरूम में ले गए और एक टिन के टब में उसे रखा और जल्दी ही सपेरे को ढूंढने निकल पड़े। दादी भी उत्सुकता से वरांडे में उतरी, लेकिन जब दादाजी को देखा तो देखकर समझ गई कि वे खाली हाथ लौटे हैं। दादी ने उखड़े मन से कहा, बेहतर होगा कि आप इसे खुद ही कहीं छोड़ दो, इसे जंगल में छोड़ दो, नदी के किनारे छोड़ दो, पर यहाँ से ले जाओ। ठीक है, लेकिन पहले इसे कुछ खिला तो दूं, दादाजी ने कहा और एक मुर्गी की गर्दन तोड़कर उसे बाथरूम में ले गए। कुछ समय बाद मैं, दादी माँ और हमारा बावर्ची तथा माली हम देखने गए। कुछ समय बाद दादाजी ने दरवाजा खोला और बाथरूम के अंदर चले गए। मैंने भी झांक कर देखा, अजगर नहीं था। वह चला गया, दादाजी ने घोषणा की। वह भूखा होगा। मैं सोचता हूं कि वह बहुत भूखा नहीं होगा, मैंने कहा। हमने खिड़की खुली छोड़ दी थी। शर्मिंदा होकर दादाजी ने हंसते हुए देखकर कहा। घर, किचन की सावधानी पूर्वक तलाशी ली गई। बगीचे में, आस्तबल में, पोल्ट्री शेड में, लेकिन अजगर कहीं नहीं मिला। वह अब तक बहुत दूर निकल गया होगा, दादाजी ने आश्वस्त होकर कहा। भगवान करे ऐसा ही हो, दादी ने कहा, जो चिंता और राहत दोनों के बीच झूल रही थी। आंटी माबेल अगले दिन 3 सप्ताह के लिए पहुंच गई। कुछ दिन दादाजी और मैं थोड़े आशंकित थे, लेकिन तीसरे दिन अजगर महाशय अचानक फिर से प्रकट हो गए। जब वह नहीं दिखा तो हमें विश्वास हो गया कि वह जो कुछ भी हुआ है अच्छे के लिए हुआ है, वह अच्छे के लिए यहाँ से चला गया है। और फिर शाम होते होते हम बागीचे की चीख पुकार से चौंक गए। कुछ सेकंड बाद आंटी माबेल उड़ती हुई ऊपर आई। बरामदे की सीढ़ियों से ऐसा लग रहा था जैसे उन्होंने कोई भूत देखा हो। अमरूद के पेड़ में वह हाँफ गई। मैं एक अमरूद तोड़ने के लिए ऊपर गई। जब मैंने उसे घूरते देखा, उसकी आंखों में देखा, मानो वह मुझे खा जाएगा। दादी ने आग्रह से कहा, शांत हो जाओ प्यारी बहन, शांत हो जाओ, हमें बताओ कि तुमने क्या देखा। एक सांप, आंटी मेबल चिल्लाई, एक महान बोआ कॉन्स्ट्रिक्टर, यह 20 फीट लंबा रहा होगा अमरूद के पेड़ में। इसकी आंखें भयानक थी। इसने मुझे अजीब तरह से देखा। मेरे दादा दादी ने एक दूसरे को अच्छी तरह देखा और दादाजी ने कहा, मैं बाहर जाकर उसे मार डालूंगा, और भीड़ चाल से एक छतरी को पकड़कर बाहर बागीचे की ओर लपके। लेकिन जब तक वह अमरूद के पेड़ पर पहुंचे तो अजगर गायब हो चुका था। मैंने कहा, माबेल आंटी ने जरूर उसे डरा दिया होगा।
दादाजी ने कहा, हमें आपकी आंटी के बारे में ऐसी बातें नहीं करना चाहिए। लेकिन दादाजी की आंखों में शरारत भरी हंसी थी। इस घटना के बाद अजगर ने मानो एक श्रृंखला बनानी शुरू कर दी थी। वह अक्सर जहां सोच भी नहीं सकते थे ऐसे स्थानों पर दिखाई देने लगा। आंटी माबेल ने उसे कुशन के नीचे बैठे देखा तो माबेल ने अपना बैग पैक कर लिया और दादी ने हमें जल्दी से शिकार पर भेज दिया। अगली सुबह मैंने देखा कि अजगर ड्रेसिंग टेबल पर आईने में अपने प्रतिबिंब को देखते हुए पड़ा है। मैंने दादाजी को बुलाया, लेकिन जब तक हम लौटे तब तक अजगर वहां से कहीं चला गया था। थोड़ी देर बाद उसे दोबारा बगीचे में देखा गया। उसके बाद वह फिर ड्रेसिंग टेबल पर वापस आ गया। खुद को आईने में निहार रहा था। जाहिर है वह अपने स्वयं के प्रतिबिंब का दीवाना हो गया था। दादाजी ने देखा कि शायद वह सभी का ध्यान आकर्षित कर रहा था, जिसने उसे थोड़ा घमंडी भी बना दिया था। मैंने कहा, टिप्पणी की कि वह आंटी माबेल के लिए सुंदर दिखने की कोशिश कर रहा है, किंतु मुझे तुरंत पछतावा भी हुआ क्योंकि दादी ने यह सुन लिया और उनके चौड़े हाथ का एक झापड़ मेरे सिर पर पड़ा। ठीक है, अब हम उसकी कमजोरी जानते हैं, दादाजी ने कहा। क्या आप भी मजाक सूझ रहा है? दादी मां को अब अजगर सबसे खतरनाक लगने लगा। मेरा मतलब केवल इतना था कि वह बहुत व्यर्थ हो रहा है, दादाजी ने कहा। जल्दीबाजी में उसे अब पकड़ना आसान होना चाहिए। वे एक सिरे से दर्पण या आईने के साथ एक बड़ा सा पिंजरा तैयार करने लगे। पिंजरे में वह एक रसदार चिकन और कई अन्य व्यंजन छोड़ आए और एक जाल के साथ ट्रैपर को फिट कर दिया। जब तक हम वह यह जाल तैयार करते तब तक आंटी माबेल जा चुकी थी, लेकिन हमें योजना के साथ आगे बढ़ना पड़ा क्योंकि हम नहीं चाहते थे कि अजगर इसी तरह घर और बाहर घूमता रहे। कुछ दिनों तक कुछ नहीं हुआ और एक सुबह स्कूल के लिए मैं जा रहा था, तब मैंने देखा कि अजगर पिंजरे में लिपटा पड़ा हुआ है। उसने अपने लिए रखा हुआ सब कुछ खा लिया था और आईने के सामने कुछ इस तरह आराम के साथ बैठा हुआ था और चेहरे पर मुस्कान। अगर आप कल्पना कर सकते हैं कि एक अजगर मुस्कुरा रहा है। मैंने जाल को धीरे से नीचे किया, लेकिन अजगर ने ध्यान नहीं दिया। वह अपने सुंदर प्रतिबिंब में खोया हुआ था। दादाजी और माली ने पिंजरे को टट्टू के जाल में डाल दिया और नदी के पार निकल पड़े। पिंजरे को जंगल में छोड़ दिया और जाल का दरवाजा खुला ही छोड़ दिया।
उसने बाहर निकलने का कोई प्रयास नहीं किया। दादाजी ने यह बाद में बताया। और मुझे भी आईने को दूर ले जाने की इच्छा नहीं हुई। यह पहला अवसर था जब मैंने सांप को प्यार में पड़ते देखा। तो इस प्रकार यह कहानी पूरी होती है। मुझे आशा है आपको यह कहानी हिंदी में जरूर समझ में आई होगी और आप इसका English में उत्तर और समरी आसानी से लिख सकते हैं। धन्यवाद।